स्वागत है स्टूडेंट्स आपका हमारे चैनल पर। आज हम करने वाले हैं कक्षा नौ की उपचारात्मक शिक्षण कार्य पुस्तिका का कार्यपत्रक नंबर सात, गणित का स्टूडेंट्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्न नंबर एक से। इससे पहले हम देखते हैं वसुवस्तु क्या है स्टूडेंट्स। संख्या पद्धति है जिसमें वास्तविक संख्याओं का हमें संक्रियाएँ समझ रहे हैं, जिसमें स्टूडेंट जो अंडर रूट की संख्याएँ हैं उसमें गुना करना, जोड़ना सीख इसमें इस वाली कार्यपत्रक में दिया गया है। तो स्टूडेंट पहले उदाहरण दिया गया है, हम पहले क्वेश्चन आंसर देखते हैं। आइए प्रश्न नंबर एक देखिए क्या दे रखा है। अं-, दो अंडर रूट दो है प्लस पाँच अंडर रूट तीन है, और क्या दे रखी दूसरी संख्या अंडर रूट दो माइनस तीन अंडर रूट तीन। अब क्या करना है स्टूडेंट्स, हमें उनको जोड़ना है। तो स्टूडेंट्स में आप ध्यान रखिए अंडर रूट की जो संख्याएँ होती हैं उनको आप देखेंगे कि कौन सी सेम है। देखिए ये भी अंडर रूट दो है, ये भी अंडर रूट दो है, तो यहाँ पे दो लिखा हुआ है और यहाँ पे कुछ भी नहीं है, मतलब किसके आगे एक लगा हुआ है। एक गुना अंडर रूट दो अंडर रूट दो ही होता है स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स अंडर रूट दो वाली संख्याएँ आपस में जुड़ जाएंगी, तो अंडर रूट दो और अंडर रूट दो जुड़ जाएंगे तो दो और एक तीन, तो तीन अंडर रूट दो हो गए। इसी प्रकार देखिए ये अंडर रूट तीन है, ये अंडर रूट तीन है, यहाँ पाँच है, यहाँ पे तीन है, पाँच और तीन आठ। सॉरी इधर क्या है स्टूडेंट्स, माइनस है, यहाँ माइनस है बीच में, तो पाँच माइनस तीन हो जाएगा, जुड़ेगा नहीं। पाँच माइनस तीन क्या हो जाएगा, दो अंडर रूट तीन हो जाएगा। तो उत्तर क्या हो जाएगा हमारा, तीन अंडर रूट दो प्लस दो अंडर रूट तीन। ठीक है, अगला देखिए प्रश्न नंबर दो, जिसमें नौ अंडर रूट चौदह भाग तीन अंडर रूट सात है। तो स्टूडेंट जो बिना अंडर रूट वाली संख्या है उनका अलग हो जाएगा भाग, और जो भाग वाली जो अंडर रूट वाली है उनका अलग हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स नौ भाग तीन करेंगे तीन आ जाएगा, और अंडर रूट चौदह भाग अंडर रूट सात हो जाएगा तो अंडर रूट दो हो जाएगा। अगला देखिए स्टूडेंट्स प्रश्न नंबर तीन है, दो अंडर रूट पाँच और तीन अंडर रूट सात को सरल करना है। तो स्टूडेंट्स इस अंडर रूट दो का इस दोनों से गुना होगा, फिर इस अंडर रूट पाँच का इन दोनों से गुना होगा। तो देखिए अंडर रूट दो और अंडर रूट तीन का गुना हुआ अंडर रूट छः आया, अंडर रूट दो और अंडर रूट सात का गुना हुआ अंडर रूट चौदह आया, अंडर रूट तीन का गुना अंडर रूट दो से हुआ, ये हमने कर दिया ऑलरेडी। फिर स्टूडेंट्स क्या आएगा, अंडर रूट तीन का गुना होगा, सॉरी यहाँ पाँच है स्टूडेंट्स, हमने गलती कर दी है यहाँ पे, अंडर रूट दो और अंडर रूट तीन का गुना हुआ पहले, फिर अंडर रूट दो और अंडर रूट सात का गुना हुआ, फिर पाँच अंडर रूट और पाँच अंडर रूट तीन का गुना हुआ, फिर पाँच अंडर रूट और अंडर रूट सात का गुना हुआ, तो अंडर रूट सात, अंडर रूट चौदह, अंडर रूट पंद्रह और अंडर, अंडर रूट पैंतीस उत्तर आएगा। सबको जोड़ देंगे। ठीक है, अगला देखिए आठ भाग अंडर रूट पाँच माइनस अंडर रूट तीन के हमें परिमेयकरण करना है। परिमेयकरण क्या करते हैं स्टूडेंट, जो नीचे वाली संख्या होती है इसके बीच में प्लस लगा के ऊपर नीचे गुना कर दिया जाता है। तो क्या हो जाएगा, आठ अंडर रूट पाँच और अंडर रूट तीन से गुना हो जाएगा, ठीक है? इस प्रकार ब्रैकेट में लिख देंगे इसको। और ये क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, देखिए ए माइनस बी है और ये क्या है, ए प्लस बी है। या आपने पढ़ा होगा स्टूडेंट्स, ये समीकरण, ये जो हमारा फॉर्मूला है, सूत्र है, ए माइनस बी और ए प्लस बी का मतलब होता है A square minus B square. तो A square minus B square क्या हो जाएगा, पाँच गुना पाँच अंडर रूट पाँच गुना पाँच क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, पाँच हो जाता है, और अंडर रूट तीन गुना अंडर रूट तीन तीन हो जाता है। तो पाँच में से तीन जाएंगे, दो बचेंगे। तो स्टूडेंट्स देखिए पूरे के भाग के नीचे दो है तो दो से कट जाएगा आठ चार बार, तो चार ब्रैकेट में अंडर रूट पाँच प्लस अंडर रूट तीन बच जाएगा। इसी प्रकार से देख लीजिए अगला पाँच वाला नंबर है दो सौ सोलह की घात दे रखी है एक बटा तीन। स्टूडेंट दो सौ सोलह का मतलब क्या होता है, कभी हमारे पास अगर घात में इस प्रकार का बीच में समीकरण है जो हमें सॉल्व करने में हमें दिक्कत आती है तो उसको आप तोड़ के देखिए दो सौ सोलह का से बना, दो सौ सोलह बना है छः गुना छः गुना छः से, मतलब कि छः की घात तीन, छः की घात तीन की घात एक की घात तीन दे रखा है। तो स्टूडेंट्स हमें पता है ये सूत्र ए की घात एम ऊपर ए की घात एन की घात एन है, तो मतलब गुना हो जाएगा ए की घात एम गुना एन, तो तीन गुना एक बटा तीन, तीन से तीन कट जाएगा, क्या बच जाएगा, छः बच जाएगा, मतलब कि छः तीन की घात एक बटा तीन था, तीन से तीन कट गया, छः बच गया, ठीक है। अंतिम प्रश्न है स्टूडेंट छठा, देखिए ये भी बिल्कुल सिंपल है, जिसमें देखिए तीन की घात दो बट्टा पाँच और तीन की घात दस बटा चार है, हमें मान ज्ञात करना है, बीच में गुना है। तो स्टूडेंट्स संख्या समान है और घात क्या है अलग अलग, तो वह जुड़ जाती हैं स्टूडेंट्स अगर गुना हो रहा होता है तो। तो जुड़ गई दो बट्टा पाँच और दस बट्टा चार, इसमें लसप क्या आ जाएगा, बीस आ जाएगा, पाँच का भाग बीस में लगाया चार बार, दो गुना चार आठ। इसी प्रकार चार का भाग बीस में पाँच बार, पाँच गुना दस पचास, तो आठ प्लस पचास बट्टा बीस मतलब कि अट्ठावन बट्टा बीस, दो से कट जाएगा, तीन की घात उनतीस बट्टा दस उत्तर आ जाएगा। स्टूडेंट्स ये था हमारा कार्यपत्रक नंबर सात। फिर भी कोई दिक्कत आती है कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं, पूरी आसान भाषा में समझाने की कोशिश की है। इसी प्रकार अन्य देखने के लिए जुड़ रही चैनल से लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।